प्रोटीन, फाइबर और ढेर सारे वेजिस से भरपूर सुपर सुपर हेल्दी टेस्टी नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। आप सबको ये healthy nasta बहुत ही पसंद आएगा। ओनली फाइव मिनट के अंदर बनके तैयार भी हो जाएगा। इसे बनाने के लिए ना तो हमें दही की ज़रूरत पड़ेगी, ना तो सोडा की ज़रूरत पड़ेगी। ये नाश्ते को आप ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हो और डिनर में भी खा सकते हो। आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसे दे सकते हो। सुपर हेल्दी है और बच्चे बहुत ही मज़े से खाएँगे। इतना टेस्टी बनके तैयार भी होता है। Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलो फ्रेंड्स, बनाते हैं सुपर इजी एंड क्विक बनके तैयार हो जाने वाला मूंग दाल स्टफ चिल्ला। स्टफ मूंग दाल चिल्ला बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी मूंग की। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल जितना मूंग को लिया है। आप यहाँ पे मूंग की जगह पे मूंग की दाल का भी यूज़ कर सकते हो। दोनों में से आपके पास जो अवेलेबल है इसका यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। जितना यहाँ पे हमने मूंग को लिया है इतना ही यहाँ पे हम चावल को लेंगे। चावल यहाँ पे मैंने खिचड़ी वाले लिए हैं। मूंग और चावल को हमें एक बाउल के अंदर मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इसके अंदर पानी डालना है। पानी डालने के बाद यहाँ पे हम इसे तीन से चार घंटे तक भीगने के लिए छोड़ देंगे। तीन से चार घंटे के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से ये फूल चुके हैं और एकदम सॉफ्ट भी हो चुके हैं। मैंने इसे पहले से ही भिगो के तैयार कर लिया है और तीन पानी से मैंने इसे वॉश भी कर लिया है। अभी हम मिक्सर जार लेंगे और इसके अंदर तीन हरी वाली मिर्चियों को डालेंगे। आपको तीखा जितना पसंद हो इसके हिसाब से आप यहाँ पे मिर्ची को डाल सकते हो। थोड़ी सी फ्रेश धनिया पत्ती को भी डालेंगे। मैंने यहाँ पे डंठल के साथ इसके अंदर डाला है और थोड़े से करी लीव्स को भी डालेंगे। मूंग दाल चिल्ले का कलर ग्रीन आए इसीलिए यहाँ पे हमने धनिया पत्ती और करी लीव्स को डाला है। अभी हम इसके अंदर डाल देंगे मूंग और चावल को जो हमने भिगो के तैयार किया है। सबको यहाँ पे हम इसके अंदर डाल देंगे। ज़रूरत के हिसाब से हम इसके अंदर पानी को डाल के इसे क्रश करके यहाँ पे हम इसका बैटर बनाएंगे। डोसा का बैटर जैसे हम बनाते हैं वैसा ही सेम यहाँ पे हमें बैटर को बना के तैयार करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने एकदम स्मूथ बैटर बना के तैयार कर लिया है और इसका कलर भी कितना बढ़िया आया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अभी ये बैटर को मैं एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। ये बैटर को ना तो हमें फर्मेंट करना है ना तो रेस्ट करने के लिए रखना है। फिर भी यहाँ पे हमारे चिल्ला एकदम सुपर क्रिस्पी भी बनेंगे और एकदम परफेक्ट भी बनेंगे। चिल्ला बनाना स्टार्ट करें इससे पहले हम इसके अंदर स्टफ़ करने वाला स्टफिंग को तैयार कर लेते हैं। वो भी ओनली टू मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाएगा। यहाँ पे मैंने पनीर को पहले से ही बना के तैयार कर लिया था। ये मेरा घर का बनाया हुआ ही पनीर है। पनीर को यहाँ पे हम हाथों की मदद से अच्छे से क्रम्बल कर देते हैं। अगर आप चाहो तो यहाँ पे ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके भी ले सकते हो।
अभी हम इसके अंदर ग्रेट की हुई पत्ता गोभी को डालेंगे। पत्ता गोभी को मैंने ग्रेट करके इसके अंदर का पानी निचोड़ के निकाल दिया था। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे। पानी निचोड़ के निकालना ज़रूरी है, नहीं तो स्टफिंग यहाँ पे हमारा गीला गीला हो जाएगा, ड्राई नहीं बनेगा। तो इसके अंदर का पानी हमें निकाल देना है। यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च को बारीक चॉप करके तैयार किया है, तो अभी हम इसके अंदर डाल देंगे। एक शिमला मिर्च को यहाँ पे मैंने चॉप किया है। यहाँ पे मैंने एक टमाटर को भी बारीक चॉप करके तैयार किया है। इसके अंदर का सीड और पानी को भी मैंने निकाल दिया है। वो पानी भी यहाँ पे हमें यूज़ नहीं करना है, ये बात का खास ध्यान रखिएगा। स्टफिंग को यहाँ पे हमें सुपर टेस्टी और चटपटा बनाना है, तो वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम चाट मसाला डालेंगे। हाफ टेबलस्पून जितनी रेड मिर्ची पाउडर को डालेंगे। आप जितना तीखा पसंद करते हो इसके हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हो। अगर आप चाहो तो यहाँ पे हरी मिर्च को भी बारीक चॉप करके इसके अंदर डाल सकते हो, या तो पेस्ट को भी डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने हाफ टेबल स्पून जितना ब्लैक पेपर को लिया है, तो इसे भी हम इसके अंदर डाल देते हैं। स्वाद के अनुसार नमक को डालेंगे। नमक यहाँ पे आपको संभल के डालना है, क्योंकि हमने चाट मसाला भी डाला है तो इसके अंदर भी नमक होता है। अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा ओरेगानो और चिली फ्लेक्स को स्प्रिंकल करेंगे। बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है इससे। इसके अंदर अभी हम डालेंगे फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ती को, और फ्रेश धनिया पत्ती डालने के बाद हम यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब भी आपको चिल्ला बनाना हो तभी आपको ये वेजिस के अंदर मसाले को डालना है। पहले से ही आपने ये मिक्स कर दिया सब मसाले डाल के, तो इसके अंदर पानी छूटने लगता है। तो ये बात का आपको खास ध्यान रखना है। जब भी आपको चिल्ला बनाना हो तभी आपको इसके अंदर मसाले को डालना है। यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी चटपटा स्टफिंग भी बनके तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हम चिल्ला के ऊपर स्प्रेड करने के लिए बहुत ही टेस्टी वाला एक सॉस तैयार कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने टोमेटो केचप लिया है। यहाँ पे नो अनियन नो गार्लिक वाला जो टोमेटो केचप आता है वही वाला मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे मेयोनीज़ को। टोमेटो केचप और मेयोनीज़ को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हमने टोमेटो केचप के अंदर मेयोनीज़ को डाला है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे ग्रीन चटनी के अंदर भी मेयोनीज़ डाल के बना सकते हो। दोनों में से जो आपको पसंद है इसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अभी हम स्टफ Moogdal चिल्ला बनाने के लिए गैस के ऊपर तवे को गर्म करने के लिए रख देंगे। अभी यहाँ पे हम बैटर की कंसिस्टेंसी को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी गाढ़ा है ये बैटर। तो अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को यहाँ पे हम एडजस्ट कर लेते हैं। डोसा का बैटर जैसे हम बनाते हैं वैसे ही यहाँ पे हमें बना के तैयार करना है। यहाँ पे हमारा परफेक्ट बैटर बन के तैयार हो चुका है।
अभी हम इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक को डाल देते हैं। नमक डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस के ऊपर हमने तवे को गर्म करने के लिए रखा था, तवा भी यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे हम बैटर को डालेंगे और हल्के हल्के हाथों से हम यहाँ पे इस तरह से धक्का देते जाएंगे और यहाँ पे हम इसे फैलाते जाएंगे। एकदम हल्के हाथों से यहाँ पे हमें इसे फैला देना है। यहाँ पे हम मूंग दाल का चिल्ला बना रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे हमें करछी को एकदम स्लोली ही धक्का देते हुए फैलाना है। अगर आपने फास्ट इस करछी को घुमाया तो यहाँ पे हमारा चिल्ला ख़राब हो सकता है, तो ये बात का आपको खास ध्यान रखना है। यहाँ पे मैंने चिल्ला को डोसे की साइज़ में ही बनाया है। अगर आप चाहो तो छोटे-छोटे चिल्ले भी बना सकते हो। यहाँ पे मैं बड़ा बना के इसे कट करने वाली हूँ, इसीलिए यहाँ पे मैंने डोसे की साइज़ का ही चिल्ला बनाया है। यहाँ पे मैंने इसके ऊपर घी का यूज़ किया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे बटर या ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो। गैस की फ्लेम को हम स्लो करेंगे और स्लो फ्लेम पे यहाँ पे हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे चिल्ला अच्छे से रोस्ट हो जाएगा तो अपने आप यहाँ पे तवे को छोड़ देगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि चिल्ले ने अपने आप तवे को छोड़ दिया है। तो अभी हम इसके ऊपर टोमेटो केचप और मेयोनीज को मिक्स करके जो हमने सॉस को तैयार किया है वही सॉस को हम इसके ऊपर डालेंगे और इसे हम स्प्रेड कर लेंगे। स्प्रेड करने के बाद यहाँ पे जो स्टफिंग को हमने बना के तैयार किया है वो स्टफिंग को इस तरह से हम इसके ऊपर रख देंगे बीच में। चिल्ला यहाँ पे तवे से बहुत ही इजीली निकल गया है और इस तरह से हम हाथों की मदद से इस तरह से घुमाते जाएंगे और यहाँ पे हम रोल बनाएंगे। यहाँ पे मैंने तवे के ऊपर ही इसका रोल बनाया है। अगर आप चाहो तो तवे के ऊपर से उठा के प्लेट के अंदर रख के इसका रोल बना सकते हो। तवे के ऊपर इसका रोल बनाओगे तो हाथों में जलन होगी। यहाँ पे हमने रोल बना के तैयार कर लिया है। इसी तरह से हम दूसरा भी चिल्ला बनाएंगे, लेकिन ये चिल्ला को मैं करछी को थोड़ा फास्ट घुमा के दिखाती हूँ। इस तरह से हम फास्ट घुमाने जाएंगे तो यहाँ पे हमारा चिल्ला बहुत ही अच्छे से स्प्रेड नहीं होगा। तो यहाँ पे करछी को धीरे-धीरे ही चलाना है इस तरह से और इसे फैला देना है। हमारा चिल्ला जो बनके तैयार हो चुका है इसे हम पिज़्ज़ा कटर की मदद से इस तरह से हम कट करेंगे। एकदम क्रिस्पी वाला यहाँ पे हमारा चिल्ला बनके तैयार हो चुका है। यहाँ पे आप इसके चार पीसेस में भी कट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने दो पीसेस में इसे कट करके तैयार किया है। इसे आप टोमेटो केचप के साथ और ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। और बच्चों के टिफ़िन में आप इसे देना चाहते हो तो ये ठंडे हो जाने के बाद थोड़े से सॉफ्ट भी हो जाते हैं।
यहाँ पे हमारे प्रोटीन फाइबर से भरपूर सुपर टेस्टी स्टफ moogdal चिल्ला बनके तैयार हो चुका है। ये नाश्ता दिखने में जितना अच्छा लगता है, इतना ही टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है। आपने इसे कभी भी ट्राई नहीं किया है तो एक बार तो ट्राई करना बनता ही है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।